दोस्तों मोटोरोला जल्दी ही अपने MOTO EDGE 30 smartphone को लॉन्च करने वाला है यूरोप में एंड उसके बाद ये smartphone इंडिया में भी काफ़ी जल्दी लॉन्च होने वाला है। इसी स्मार्टफोन के Specifications को, प्राइस को एंड LAUNCH DATE को भी लीक कर दिया जा चुका है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस स्मार्टफोन के Specifications के बारे में, इस स्मार्टफोन की LAUNCH DATE के बारे में एंड इस स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहेगा एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन के डिजाइन की तो दोस्तों कुछ ऐसा दिखने वाला है MOTO EDGE 30 smartphone. यहाँ पे आपको MOTO EDGE 30 Pro smartphone की तरह डिजाइन देखने को मिलेगा। बैक साइड में टॉप लेफ्ट में रेक्टेंगुलर शेप में कैमरा मॉड्यूल देखने को मिलेगा, जिसमें कि आपको तीन कैमरा की हाउसिंग देखने को मिलेगी, एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगी। नीचे यहाँ पे आपको मोटोरोला की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी, मोटोरोला का लोगो देखने को मिलेगा। बात करें फ्रंट साइड की तो यहाँ पे आपको सेंटर पंच होल के साथ में डिस्प्ले देखने को मिलेगा, पतले पतले से बेल्स होंगे एंड हल्की सी चिन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल डिजाइन वाइज काफी अच्छा स्मार्टफोन होने वाला है। मेरे को डिजाइन काफी ज्यादा पसंद आया। आप लोग को डिजाइन कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले की तो यहाँ पे आपको 6.55 इंचेस की full H D plus P OLED display देखने को मिलेगी। ओलेड से थोड़ी बेटर होती है पी ओलेड वाली डिस्प्ले एंड यहाँ पे आपको 144 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट भी इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। तो डिस्प्ले काफी तगड़ा देखने को मिलेगा, P OLED panel and high refresh rate के साथ में आएगा। तो डिस्प्ले के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बात करें कैमरास की तो यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा होगा, 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस होगा एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। तो रियर साइड से जो कैमरास होने वाले हैं वो काफ़ी अच्छे होने वाले हैं। बात करें सेल्फीज की तो यहाँ पर आपको 32 मेगापिक्सल का सेंटर पंच होल वाला सेल्फी कैमरा इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। तो सेल्फी कैमरा भी काफ़ी अच्छा होने वाला है। ओवरऑल कैमरास यहाँ पर आपको काफ़ी तगड़े देखने को मिलेंगे इस स्मार्टफोन में। कैमरास के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बात करें परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 778G प्लस चिपसेट देखने को मिलेगा। एक अपग्रेडेड वर्जन है 778G चिपसेट का। ये वाला चिपसेट एक 5G चिपसेट है, सिक्स एन एम आर्किटेक्चर पे बना हुआ है। अठारह के जीबी के साथ में आता है तो गेमिंग परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको अच्छी निकाल कर देगा। डे टू डे यूज में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, मल्टीटास्किंग आप इजीली कर पाएंगे इस स्मार्टफोन में। एंड ये सिक्स एन एम आर्किटेक्चर पे बना है तो पावर एफिशिएंट भी होने वाला है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको काफी तगड़ी निकाल कर देगा। बात करें रैम एंड स्टोरेज की तो यहाँ पे आपको six G B slash eight G B L P D D R four X RAM देखने को मिलेगी and one twenty eight G B slash two fifty six G B storage आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। तो रैम एंड स्टोरेज के मामले में भी आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बात करें बैटरी की तो यहाँ आपको चार हज़ार बीस एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी छोटा साइज है बैटरी। अगर फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी होती तो काफ़ी अच्छी बात होती, लेकिन जो बैटरी साइज है यहाँ पे काफ़ी कम दिया जाने वाला है इस स्मार्टफोन में। एंड यहाँ पे आपको 33 वाट की फास्ट चार्जिंग भी इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगी। तो चार्जिंग तो थोड़ी डिसेंट है, लेकिन बैटरी अगर थोड़ी सी ज़्यादा दे दो तो काफ़ी अच्छी बात होती। ओवरऑल यहाँ पे आपको बैटरी एंड चार्जिंग डिसेंट मिलने वाली है। बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो दोस्तों यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 12 देखने को मिलेगा माई यू एक्स के साथ में। तो जो आपका एक्सपीरियंस होने वाला है ओ एस के मामले में वो काफ़ी अच्छा होने वाला है। बात करें कनेक्टिविटी की तो यहाँ पर आपको 5G का सपोर्ट देखने को मिलेगा, डुअल फोर जी वोल्ट होगा, डुअल बैंड वाईफाई होगा, ब्लूटूथ 5.2 होगा, जीपीएस का सपोर्ट होगा एंड दोस्तों एनएफसी का सपोर्ट भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल कनेक्टिविटी के मामले में भी आपको इस स्मार्टफोन में सारे ऑप्शंस मिलने वाले हैं। बात करें सिक्योरिटी की तो यहाँ पर आपको फेस अनलॉक के साथ में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलेगा एंड ये मोटोरोला का स्मार्टफोन है तो यहाँ पर आपको थिंक शील्ड फॉर मोबाइल का प्रोडक्शन भी इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। तो एक्स्ट्रा सिक्योरिटी मिल जाएगी यहाँ पर आपको थिंक शील्ड के साथ में। बात करें पोर्ट्स एंड बटन की तो यहाँ पर आपको USB type C charging port देखने को मिलेगा, पावर ऑन बटन होगा एंड दोस्तों वॉल्यूम रॉकर बटन भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। बात करें इस स्मार्टफोन के कलर वेरिएंट्स की तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के जो रेंडर्स निकल कर आए हैं उनके हिसाब से स्मार्टफोन तीन कलर वेरिएंट में देखने को मिलेगा आपको, silver, green and blue colour में। बात करें इस स्मार्टफोन के प्राइस की तो दोस्तों जो यूरोप का प्राइस होने वाला है इस स्मार्टफोन का वो होने वाला है 549 यूरोज, यानी कि 550 यूरो के आसपास का प्राइस आपको यूरोप में देखने को मिलेगा। एंड अगर ये स्मार्टफोन इस प्राइस पॉइंट पे यूरोप में लॉन्च होता है तो काफ़ी महंगा मैं कहता हूँ कि होने वाला है स्मार्टफोन। एंड Indian Price की बात कर लेते हैं तो इंडिया में स्मार्टफोन आपको 30 से पैंतीस हज़ार रुपये के प्राइस में देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इंडिया में काफ़ी सस्ते प्राइस पे लॉन्च होते हैं मोटोरोला के स्मार्टफोन एंड आप इस स्मार्टफोन को 30 से पैंतीस हज़ार रुपये के प्राइस में इंडिया में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एंड दोस्तों अगर ये स्मार्टफोन सेम प्राइस पॉइंट पे इंडिया में लॉन्च होता है तो क्या आप इस स्मार्टफोन को बाय करना चाहेंगे या फिर नहीं करना चाहेंगे, आप नीचे कमेंट में हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन की LAUNCH DATE की तो दोस्तों जो यूरोपियन LAUNCH DATE होने वाली है इस स्मार्टफोन की, कहा जा रहा है कि 5 मई होने वाली है। सिर्फ एक्सपेक्टेड है, कोई भी मतलब कंफर्म नहीं है कि ऐसा 5 मई को ही लॉन्च होगी, लेकिन जो लीक्स वगैरह हैं वो तो अभी के लिए यही कह रहे हैं। एंड Indian LAUNCH DATE की बात करते हैं तो ये स्मार्टफोन इंडिया में मई के महीने में ही लॉन्च होगा या मई के एंडिंग में स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च होगा, क्योंकि मोटोरोला हर महीने अपने एक नए स्मार्टफोन को लॉन्च कर रहा है। इस महीने शायद 2 को कर देगा, मोटो जी फिफ्टी टू भी आने वाला है एंड हो सकता है कि मई के महीने में स्मार्टफोन आपको इंडिया में देखने को मिले। जी हाँ दोस्तों, यही थी कुछ बातें जो मैं आपको मोटोरोला के MOTO EDGE 30 smartphone के बारे में बताना चाहता था। आज के वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।